नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका crazy crypto minto में। देख रहे हैं आप Hong Kong wants to become crypto hub despite industry crisis, यानी कि जो भी अभी इंडस्ट्री में चल रहा है, यानी कि एक तरह से इंडस्ट्री देखिए अभी कोई बहुत अच्छी हालत में नहीं चल रही है, लेकिन फिर भी हांगकांग ये चाहता है कि वो एक तरह से Crypto का हब बन जाए, यानी कि वो सारी फैसिलिटी cryptocurrency के लिए करने को तैयार है अपने देश में जो cryptocurrency को चाहिए। यानी कि वो कहते हैं कि ना, एक चीज़ को दिल से चाहना, तो हांगकांग और हांगकांग की जनता, हांगकांग की सरकार ये मान लीजिए cryptocurrency को दिल से चाह रहे हैं और वो अपने यहाँ हर तरीके से इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए तैयार हैं, हर तरीके से। Stay safe in web three, learn more about web three antiviruses. और जो इनका आगे का जो गोल है, एक तरह से जो फोकस है, वो है वेब थ्री के लिए। तो वो कहते हैं आपको थोड़ा सा फॉरवर्ड होकर सोचना पड़ेगा, अगर आप बैकवर्ड होकर सोचेंगे तो देखिए फिर आप पीछे रह जाएंगे। जैसे अपने यहाँ सोचा जाता है कि सब कुछ जब हो जाता है उसके बाद सोचते हैं, लेकिन हांगकांग पहले से ही वेब थ्री के लिए वो कहते हैं उतावला है। तो वो चाहता है कि जो भी वेब थ्री में होना है वो आप हांगकांग से स्टार्ट कीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आपको जो चाहिए वो सारी फैसिलिटीज़ हम आपको प्रोवाइड कराने के लिए तैयार हैं। तो ये है एक हांगकांग से पॉजिटिव न्यूज़ जो कहीं ना कहीं सही है, cryptocurrency के लिए अच्छी चीज़ है कि साहब इसी तरीके से जब कंट्री निकल कर निकल सामने आएंगे कि भाई cryptocurrency को अपनाएंगे तो वो कुछ ना कुछ पॉजिटिव ही रहेगा। अब देखते हैं मार्केट में आज और कौन कौन से पंप डंप चल रहा है। अभी बीटीसी देखिए सत्रह हज़ार तीन सौ अड़तीस डॉलर में चल रहा है, जो कहीं ना कहीं अभी अब ये मान लीजिए लगभग ये सत्रह हज़ार चार सौ को टच करके और फिलहाल थोड़ा सा डाउनवर्ड है, यानी कि ट्वेंटी फोर आवर में देखा जाए तो टू पॉइंट थ्री परसेंट ऊपर है। करंट में प्राइस आप देख ही रहे हैं और एक ग्रीन चार्ट ऊपर को जा रहा है, लेकिन हल्का सा ऊपर से फिर नीचे को एक तरह से रिवर्सल भी मार रहा है। और इथेरियम आप देखिए अभी तेरह सौ बत्तीस डॉलर में चल रहा है और लगभग अभी साढ़े पाँच परसेंट था, अभी फाइव पॉइंट थ्री परसेंट ऊपर है। और आप देख रहे हैं इथेरियम का भी वही हाल है जैसा बीटीसी का था, यानी ऊपर जाने के बाद फिर थोड़ा सा अब ये डाउन ट्रेंड में है। तो कुल मिला के देखिए अभी जो हालात थे सभी में एक तरह से थोड़ा थोड़ा पंप सभी में चल रहा है, लेकिन जैसे Solana था, देखिए Solana एक अच्छा खासा इसने पंप लिया था, सोलह पॉइंट पाँच जो है डॉलर पे भी चल रहा है और ये भी देखिए काफ़ी अच्छा खासा, यानी कि सत्रह डॉलर से नीचे आ गया है। तो और अभी भी ट्वेंटी फोर आवर में लगभग बाईस परसेंट ऊपर जा रहा है। तो अभी थोड़ा सा डाउन ट्रेंड है कहीं ना कहीं। देखिए ये क्या था, अभी लिक्विडेट कराना था, सीधी सा ये एक हिसाब था वेल्स का कि जो है लिक्विडेट कराओ किसी भी तरीके से। यहाँ क्या होता देखिए ये सब जो है मिलीभगत होती है आपकी एक्सचेंजों की और वेल्स की। ये सब मिलके गेम खेलते हैं। देखिए अकेला वेल्स भी नहीं कोई इसमें कुछ करते हैं, इसमें वेल्स भी शामिल होते हैं कि छोटे आदमी को एक तरह से वो पूरी तरीके से पीस देते हैं। अब यहाँ देखिए GALA है, GALA देखिए अभी अभी भी 42% अब दिखा रहा है, लेकिन आप ये देख रहे होंगे प्राइस अब इसका भी नीचे को थोड़ा सा भी डाउन ट्रेंड में है। तो ये क्या था, अब यहाँ पर अच्छा खासा इन्होंने देखिए वेल्स ने तो कमा लिया। अब यहाँ ऐसा नहीं कि वेल्स ने नहीं, नहीं कमाया, वेल्स यहाँ कमा चुके, टॉप पे उन्होंने सेल कर दिया, क्योंकि गेम वही खेल रहे थे, उन्हीं को पता था कि हमें सेल कहाँ पर करना है। और एक फोमो क्रिएट किया गया, अरे अब यहाँ से बुल ट्रेंड शुरू हो गया है और सब कुछ सही है और अब आप बाइंग कर लो। तो यहाँ क्या होता है, छोटा इन्वेस्टर ऐसे ट्रैप में फंस जाता है। तो यहाँ वेल्स तो देखिए कमा गए, अब थोड़ा सा ऊपर ये पंप डंप करेंगे, थोड़ा साइडवे करेंगे मार्केट को, बस उनका काम हो गया। और SAND बॉक्स देख लेते हैं क्या चल रहा है अभी। SAND बॉक्स में भी देखिए सेम सबकी एक ही जैसी पोजीशन है। तो क्या ऐसा हो सकता है? आप आप एक गौर कीजिए, मैंने आपको बीटीसी, इथेरियम, ये GALA और आपका ये SAND बॉक्स सारे दिखाए। यहाँ देखिए सबका एक ही जैसा ट्रेंड है, यानी कि सबका डाउन ट्रेंड शुरू हो गया है। तो इसका मतलब क्या था, यानी कि वेल्स ने अपना गेम यहाँ पर खेल लिया, प्रॉफिट उन्होंने अपना यहाँ बुक कर लिया। सबका चार्ट देखिए एक ही जैसा है, मैंने आपको सबके दिखा के देख लिया। देखिए ZILLIQA भी दिखाता हूँ आपको, देखिए ZILLIQA भी देखिए, ZILLIQA भी वहीं सेम पॉइंट से वापस आ रहा है, GALA सेम पॉइंट से वापस आ रहा है, बीटीसी सेम पॉइंट से वापस आ रहा है। तो ये क्या था, ये सब वेल्स का गेम था जो उन्होंने खेल लिया। अब यहाँ से थोड़ा सा और नीचे जाएगा, उसका फिर थोड़ा सा साइड में हो सकता है या यहाँ से हो सकता है फिर थोड़ा सा एक हल्का सा स्पाइक आए। तो ये सब क्या है, ये सब वेल्स का गेम था जो चल रहा था। तो इसमें भाई ये देखिए, अब जो समझते हैं इन चीज़ों को वो थोड़ा समझ जाते हैं, जो नहीं समझना चाहते तो वो फिर उसमें बस कमियां निकालते हैं, अरे यार ऐसा नहीं, आपको ये नहीं पता वो नहीं पता। लेकिन यहाँ आपको मैं बहुत क्लियर कट दिखा रहा हूँ, आप देखिए ना, सबका ट्रेंड वही है सेम। आप मैंने इतने चार्ट आपको दिखाए कि टॉप पे जाने के बाद सब एक ही जगह से सब नीचे को आ रहा है, सब रिजेक्शन ले रहे हैं। तो ये क्या था, गेम। तो गेम अब कुल मिला के जिन्होंने कमाना था वो कमा लिए, और अभी जो चल रहा है वो आपके सामने है। ये पंप डंप चलेगा अभी, अभी एक दिन और कम से कम चलेगा, क्योंकि 10 तारीख 11 तक। और जैसे ही आपका सीपीआई डाटा अमेरिका का आता है उसके बाद फिर तस्वीर कुछ क्लियर हो जाएगी। अगर वो पॉजिटिव रहा, 7 से नीचे रहा, तो देखिए फिर ये मार्केट थोड़ा सा और ऊपर को जाएगा। लेकिन डिपेंड करता है कि सीपीआई डाटा कैसा आता है। अगर सीपीआई डाटा 7.1 रहा या 7 रहा या 7.2 हो गया तो डिपेंड उसी हिसाब से करेगा सारा। अगर 7 से नीचे आता है तो मैं फिर कह रहा हूँ आपसे कि फिर ये जो है मार्केट अपना जैसे 17,333 जो है, ये हो सकता है कि 18,000 के आसपास तक बीटीसी पहुँच जाए।
तो डिपेंड करता है कि सीपीआई डाटा कैसा आता है। तो आप बारह तारीख तक इंतजार कीजिए कि भाई बारह को क्या होता है, लेकिन ये वेल्स का गेम अभी एक दिन और चलेगा, ग्यारह तारीख तक तो चलेगा चलेगा। बारह को सीपीआई डाटा का क्लियर हो जाएगा कि क्या है, उसके हिसाब से फिर मार्केट अगली सिचुएशन अपनी देखेगा कि कैसे चलना है। ये कॉइन टेलीग्राफ की तरफ से एक आर्टिकल और भी आया, why DeFi should accept more hack this year, blockchain security access. यानी कि यहाँ पर ये एक क्वेश्चन मार्क लग गया कि जो डीफाई प्रोजेक्ट्स थे इस बार हैकर्स के निशाने पर यही ज़्यादा क्यों रहे। भाई देखिए, हैक तो हुआ है, बहुत कुछ हुआ है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो निशाने पर थे वो थे डीफाई प्रोजेक्ट जो थे। तो कहीं ना कहीं ये जो ब्रिज और वो सब रहा है, वो कहीं ना कहीं एक वो कहते हैं जो सिक्योरिटी चाहिए वो शायद नहीं दे पा रहे, क्योंकि जो क्रॉस चेन ब्रिज होते हैं ना, ज़्यादातर वो हैक हुए। भाई एक दूसरी चेन को जो इंटरलिंक करते हैं या जो इजी ट्रांसफर ट्रांसफ़र करवाते हैं, वो कहीं ना कहीं वो कहते हैं कि बीच का एक कमज़ोर कड़ी जिसको कहेंगे, तो वो ब्रिज जो थे वो ज़्यादातर हैक किए गए। और ये एक डाटा ऐसा है जो ये कहता है कि भाई डीफाई प्रोजेक्ट इसीलिए जो है थोड़ा सा यहाँ पर दो हज़ार बाईस में नुकसानदायक रहे, क्योंकि वहाँ पर कोई लूप होल था जिसे हैकर्स ने बहुत ईजीली क्रैक किया। तो अगर ये जो ब्रिज की जो प्रॉब्लम है जहाँ पर ये सिक्योरिटी थोड़ा सा कमज़ोर है, उसको अगर थोड़ा सा कहते हैं मजबूत किया जाए, स्ट्रेंथन किया जाए, तो ये शायद चीज़ें आगे रुक जाएंगी। लेकिन अभी तो पॉसिबिलिटी है ऐसी नज़र नहीं आ रही है। देखते हैं आगे क्या होता है। और बाकी देखिए एक न्यूज़ और भी आपके लिए है, फ्लेयर। देखिए वहाँ मैंने कहा ना, फ्लेयर डंप 64 परसेंट बिट्रू बिट्रू एक्सचेंज पर ये 64 परसेंट डंप कर दिया गया। और ये सामने आप देख रहे हैं इसका एक चार्ट भी आपके सामने है और करंट में प्राइस 0.17 डॉलर में चल रहा है और आप देख रहे हैं 64.8 परसेंट, यानी वही 65 परसेंट आप मान लीजिए। और एक बड़ी सी कैंडल आप नीचे को देख रहे हैं, तो जहाँ से प्राइस चला था दोबारा वहीं पहुँचा दिया। तो ये सब गेम चल रहा, देखिए ना, पहले चढ़ाया ऊपर, चढ़ा के थोड़ा सा नीचे लाया, फिर चढ़ा दिया, चढ़ा के फिर सीधा गिरा दिया। तो ये सिर्फ वेल्स का गेम है। और वही मैंने आपको अभी इतने सारे चार्ट दिखाए अलग अलग कॉइन्स के, सब में एक ही पैटर्न चल रहा है सेम। आप, आप एक एक करके सबका देखिए, पैटर्न सबका एक जैसा ही है, एक ही जगह से सब रिजेक्शन ले रहे हैं। तो ये वेल्स का गेम चल रहा है, किसी को चढ़ा रहे हैं, किसी को उतार रहे हैं। तो यहाँ फ्लेयर को उन्होंने बिल्कुल डंप कर दिया और लगभग आप देख रहे हैं पैंसठ परसेंट प्राइस नीचे है। तो देखिए मैं तो यही कहूँगा कि आप थोड़ा सा सतर्क रहें, अलर्ट रहें। बाकी तो देखिए अगर आप मज़े हुए खिलाड़ी हैं तो तो एक अच्छा प्रॉफिट आपको मिल सकता है। अगर आप मज़े हुए खिलाड़ी नहीं हैं तो देखिए फिर यहाँ थोड़ा सा आपके लिए अभी वेट एंड वॉच वाली स्थिति ही रहेगी। और ज़्यादा जो अभी इंतज़ार है वो है बारह तारीख का, क्योंकि बारह तारीख को इंडिया और यूएस दोनों जगह के सीपीआई डाटाज आने हैं और उसके बाद फिर मार्केट की एक अलग सिचुएशन होगी, अलग कंडीशन होगी, वो फिर देखते हैं कैसी रहती है। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।